बूर्णिंग और लेट सेलिब्रेट दोस्तों मेरे नाम अनुराग अग्रवाल है और आज का टॉपिक हमारा है कि कैसे हम लोगों ने अपने वैपार को चलाना है आफस में बिना जाए हुई आपको थोड़ा सा हरानी हो रही होगी कि आफस जाए बिना आफस चल सकता है बिल्कुछ चल सकता है मैं आपको बिदेर सारी दलीले देता हूँ कि क्यों आपका आफस जाने से आपका काम रुकता है आपको दिखता है कि आपका काम हो रहा है आपका काम हो नहीं रहा होता लेक कि आटो पैलेट का मतलब है कि विपार का चलना बिना जाए हुए और आपकी इंकम का बने रहे ना ताकि आप आफिस में बहुत कम जाओ या न की ब्रावर बें जाओ और आपकी इंकम आती रहे आपका विपार चलता रहे चलता रहे चलता रहे ठीक है और यहाँ पर आफिस न जाने का मतलब यह हुआ कि आप आफिस में तो नहीं जा रहे हुए लेकिन आफिस का पुरा कंट्रोल आपके हाथ में है आप पुरा टच में हो और आफिस को कहीं और से आम मेंटेन कर रहे हूँ क्लिया दोसर जैसे मैं आपको बता रहा था कि मेरे नाम अनुराग अग्रुमाल है और मैं पिछले करीब 18 सालों से पब्लिक स्पिंग की और कैसे अपने बिजनस को आगे बनाना है बिजनस कोर्स की मैं ट्रेंग दे रहा हूं 18 सालों से और हमारे डेली और इंसियार में 10 आप पर आते हैं और यहां पर ऐसे पीजी रहते हैं और स्पोर्स को करने के बाद बापश आते हैं और किसी कान से अगर आपको आप नहीं आ सकते लेकिन आपको वीडियो जगतार चाहिए तो मेरे चैनल को जूर सब्सक्राइब कीज़ेगा और साथ में बेल आइकन को हिट जरूर करना नहीं तो आपको वीडियो नहीं मिलेगी और मैं आपको वेपार की आज बहुत अच्छी एक बात बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से अपने जैसे आपको बिता कर चुका हूँ मैं कि अपने वेपार को अपने कैसे चलाना है आगे बिना आफिस जाय हुए ले पिताजी के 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 जो है हमारा जो पैमिली ट्री है पिछले 500 साल का जो हम लोगों ने तियार किया है हमको यही पता चलता है कि हम लोग वेपार में और धंदे में और थे हैं हम लोग तो मेरे DNA में मेरे हर ग्रग में मेरे हर एक कोर के अंदर बिजस को साफ पड़ा है तो चलिए हम लोग चलते हैं आज के टॉपिक के अपड़ तो दोस्तों आज की मैंने वरक्शॉप को बनाया है देखिये आपको गलतियों को कम से कम करना है जितना जड़ा आप गलतियों काव में रखेंगे इतना आपका पैसा बचेगा उतना आपका समय बचेगा एक्तियना मुला जी वो मस्ज़ास के बासे गुजर रहे थे तो अंदर मॉल भी कह रहे थे कि सुभे सनाम करने से पहले नहाने से पहले नमाज पढ़ना गुना आ है और उन्हें नमाज पढ़नी छोड़ दी मतलब आदी बात जो है वो घातक हो सकती है नुकसान दैक हो सकते है, आपने पूरी बात को जरूर सुनना है, ठीक है? डिस्क्रेमर जो है, आपके हो सकते हैं, किसी थौड के एक हो, दो हो, तीन-तीन भी डिस्क्रेमर हो सकते हैं देखिए, कल पूजाएगा मत, मुझे आपको जाजला इंफॉर्मिशन देनी है, तरहा चल्द यली बोलना है, ताकि आपकी वीडियो जो है, ये कम से कम बने, शौर्ट से शौर्ट रहे, ताकि आपको इंटरेस्ट भी बना रहे, और साथ में आपको मैं जाजला इंफॉर्म आप धाक के तीन पार बन जाते हो, वोब कहते हैं, और देन के लिखक्ते होगे, ये लोह मकाव जाते है। क्यों रखते हैं कि वहाँ पर जाने के बाद आपको आइडिया साथ हैं स्टीवन जॉंसन कहते हैं आप जाएए आप जाएए सीसीडी के अंदर आप लोग जाएए बरिस्ता के अंदर आप स्टारबक्स में जाएए यहाँ पर जाके आपको मिलना है उन लोगों से आपको फै आप मिलिजमेंट से मिल करके भी फैदे होते हैं लेकिन साथ में दूसरे लोगों से भी मिल के आपको फैदे होते हैं तो आपने सीखना है और एक बात का ख्याल रखेगा कि मैं चाहता हूं कि आप लोग आफिसे जाकर बाहर जाकर अपने बापार को चलाएं उसका सबसे बड आइडियास लिए हैं काफी शॉप में जाकर या फिर उटी कुड़े कनाल मसूरी शिमला या गोई या वकाओ जाकर आपने किया अपने बिसनस के हिसाब से जितना बड़ा बिसनस है अतना जदा अपने दूर आप मिंडिकों रख सकते हैं उसकी बात वापस आईए और आपको एक और मैं कहना चाहूंगा बिल गेट से कहा है कि अगर आपका ऑफिस जाए वो एफिचेंट है उसमें बरकत है तो आप जरूर भार से आइडियास लिए बाहर जाए मिटिंग लखिए लेकिन अगर आपके ऑफिस में बरकत नहीं है एफिचेंसी नहीं है तो यह आ आपके सप्लाई नहीं आ रही है आपके रॉल मिटल आपके पास नहीं है फोर मैं गायब है आपका डिबरी बॉई गायब है आपकी जो लॉजिसिक्स के अंदर बिल्टी आपके पर नहीं आई है माल नहीं पहुचा है बला बला सारी मुश्किले आपके साथ में होती है और सारी मुश्किलों को करता हो कौन है स्वाल आप ही तो करते हो आप ही फायर फायर्टर हो आप ही ट्रवल शूटर हो सारी की सारी मुश्किल आपके सिर्खे पर आती हैं और धीरे धीरे आप ऐसे टेंशन में आया जाते हो इस जंग से वरिद में आया जाते हो कि एक दम से ऑक्क प़हीड हो जाते हो सारा दिन काम करते हो शांत तक art को लगते हैं अपने कुछ किया ही नहीं है तो यह एक और रीजन है कि समधार लोंग अपने वफ़ार को बाहर से चलाते हैं इसके एक दो बाते भी है उग्दाब में वाद में है सकते हैं और पूर्ट को अपको स्टार्ट होते ही का आपको महा से निकल जाना है यही सही है आगला जो कारण है कि आप लोग अपने अफिस में जाते हो अपने office के बिना आप वेपार को चाह नहीं पाते हैं वो ये एक thought है वो एक reason है वो आपके मन का एक reason है कि आप ये सोचते हो कि no one is burden me मेरा staff job मेरे से बहतर ही नहीं मैं मानता है आप इस business को 10 साल से 15 साल से 20 साल से कर रहे हैं और आपके staff ने आपको join कि हमात 6 मेने से 1 साल से 2 साल से 3 साल से वो तो भी आया है और number two अभी आया है लेकिन आप उसको काम वैसे भी करने नहीं देते हो जब भी कोई मुश्किला आती है हर बात के लिए आप वहाँ पर होते हो कोई मुश्किला आती है मैं हूँ मैं हूँ हर बात पर आप उस firm को solve कर रहे हो आपका स्टाफ जो है अपने पैरों पर कभी खड़ा हो पाता ही नहीं है आपके ना होने से आपका स्टाफ उस डिस्टम को ले पाएगा इस क्या भी रीजन है कि आपको महांसे निकल जाना चाहिए अच्छा आप इसका डिस्क्लेमर भी है इसका डिस्क्रिमर ये है कि कुछ एक ऐसे इंप्राइस होते हैं जो आपके ना आने पर मौके पर चौका लगाएंगे वो हो सकता है शुबह आ के शाम को निकल जाएं और अपने अटेनल्स को दिखा दें आपको इस डंके सिस्टम लगाने हैं कि जिससे कि ऐसे लोग जो इस मौके पर चौका उठाते हैं जो इस बात का फाइदा उठाते हैं या तो वो लोग वहाँ पर न रहें या वो भी सिस्टम में आ जाएं लास्ट में जो आपको रिजन देने चाहता हूँ कि मालक है, ओनर है, हम लोग काम कर रहे हैं उसको दिख रहा है लेकिन जब आप नहीं होते हैं तो उनको शाम को रिपोर्ट देनी पड़ती है उनको गूगल शीट से, मिस रिपोर्ट से या वच्चप से, किसी ना किसी तरीके से या टेलिफोन से, आपको रिपोर्ट मिलती मिलती है उनको पता है कि रिपोर्ट जाएगी इसलिए उनको ज़्यादा एफिशेंटली काम करना पड़ता है हाँ, इसका लास्ट में एक डिस्क्लेमर भी है बिल गेट से का है कि अगर आपका वर्क जो है वो एफिशेंट है आपका प्रोसेस एफिशेंट है काम धंदा अच्छा है आप एक मुकाम पर हो तो ये काम करेगा लेकिन अगर आपका जो प्रोसेस है वो एफिशेंट नहीं है वरक अस्तिन डेडिकेट नहीं है आप मुकाम पे नहीं हो आप स्ट्रॉगलिंग हो तो फिर ये काम नहीं करेगा इन सब बातों को इन सब डिस्क्लिमर्स को इन सब इप्स और बट्स को आपने दिवाग में जरूर रखना है गोस्तों अंत में अगर आप इस बिजनस कोर्स को जाइंग करना चाहते हैं जो कि नेक्स्ट बैच हमरा बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाला है तो आप उपर लिखे हुए नमबर पर कॉल कर सकते हैं और साथ मैं अगर आप लोग यहां पर पीजी गेस्ट की तरह रहना चाहते हैं जयसे मैं आपको बताया है अगर आइड़ के बाहर आप रहते हैं या इप